हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग बी फार्मा सिक्स सेमेस्टर 2021 एंड 22 का पेपर देखने वाले हैं और आज का हमारा जो सब्जेक्ट है वह है Pharmacology थर्ड। तो आज के इस वीडियो में हम लोग तीनों सेक्शन को कवर करेंगे और तीनों सेक्शन में जो क्वेश्चन है उसको यहाँ पे सॉल्यूशन दिखाने की मैं आपको कोशिश करूँगा कि आपको एग्जाम हॉल में कैसे लिखना है। तो चलिए शुरू करते हैं सेक्शन ए से। सेक्शन ए में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया, mention four anti diarrhoeal drug, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एंटी डायरियल ड्रग्स के बारे में आपको चार एग्जाम्पल लिखना है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन जीनोटॉक्सिसिटी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जीनोटॉक्सिसिटी के बारे में बताना है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है व्हाट इज बायोसिमिलर्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बायोसिमिलर्स क्या होते हैं उसके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है इनलिस्ट नॉन सिस्टमेटिक एंटाएसिड, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नॉन सिस्टमेटिक एंटाएसिड के बारे में बताना है, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज बायोलॉजिकल क्लॉक, ठीक है। तो बायोलॉजिकल क्लॉक क्या होते हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है how does cotrimoxazole act in our body, ठीक है। तो यहाँ पे सेट्रीमॉक्साजोल जो होता है वो हमारे बॉडी में कैसे एक्ट करते हैं उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है suggest antidote for heavy metal poisoning, तो यहाँ पे आपको हैवी मेटल पॉइजनिंग के एंटीडोट बताने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है mention few example of usage, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ एग्जांपल यूजेस बताना है किसका, कॉर्टिकोस्टेरॉइड का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड के एग्जांपल यूज बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है name the drugs use in the treatment of leprosy, ठीक है। तो जो ड्रग्स लेप्रोसी में यूज होते हैं उसको बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन क्रोनोथेरेपी और रिदम, ठीक है। तो यहाँ पे आपको रिदम और क्रोनोथेरेपी के बारे में बताना है, ठीक है, डिफिनेशन, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन बी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया वह है क्लासीफाई एंटी इमेटिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एंटी इमेटिक्स को क्लासिफिकेशन करना है। Explain mechanism of action, use and side effect of the domperidone, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डोमपेरिडोन का mechanism of action, use and side effect आपको बताना है, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्लासिफिकेशन है, उसके बाद डोमपेरिडोन का मैकेनिज्म, डोजेज और यूजेज एंड साइड इफेक्ट यहाँ पे आपको बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है narrate the various reason for the drug resistant, ठीक है, and suggest some measure to control them, ठीक है। तो वेरियस ड्रग रेसिस्टेंस के बारे में बताना है और उसका कंट्रोल के बारे में भी बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नेचुरल कॉज यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। आ, उसके बाद से इन ट्रॉपिकल यूज आपको देखने को मिल जाएगा, हॉस्पिटल यूज, यहाँ पे एग्रीकल्चरल यूज, ठीक है, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल आपको यहाँ पे मिल जाएगा, और पॉलिसी मेकर, हेल्थ प्रोफेशनल, ठीक है, health care industrial, agriculture sector, ठीक है, पेशेंट डेवलपमेंट, उसके बाद से इम्पैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी डिटेल में आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन लिखा गया है, ऐसे ही आपको एग्जाम हॉल में लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे explain the various category of anti tubercular drug, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वेरियस कैटेगरी बताना है एंटी ट्यूबर ड्रग्स का, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि मेडिसिनल में भी ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था। With example and their mechanism of action, ठीक है। What is D O T थेरेपी, ठीक है, यानी डॉट्स थेरेपी क्या होते हैं उसके बारे में भी बताना है। यहाँ पे आपको ट्यूबरकुलोसिस के बारे में आपको बताना है, जो कि यहाँ पे ट्यूबरकुलोसिस के बारे में काफ़ी डिटेल में बताया गया है, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। उसके बाद से आपको यहाँ पे डॉट जो थ्योरी है डीओटीएस उसके बारे में भी आपको बताया गया है, ठीक है। डायरेक्टली एब्जॉर्ब थेरेपी जो होता है वो आपको यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं सेक्शन सी की तरफ। सेक्शन सी में जो पहला क्वेश्चन पूछा गया हुआ है, व्हाट इज ब्रोंकियल अस्थमा, ठीक है, ब्रोंकियल अस्थमा क्या होते हैं उसके बारे में आपको यहाँ पे बताया गया है। Classify the drugs and treatment suggested for their mechanism of action, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ब्रोंकियल अस्थमा लिखना है, जो कि यहाँ पे आपको लिखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद से ड्रग और ट्रीटमेंट बताना है, ठीक है, जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में यूज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो ड्रग्स दिए गए हैं वो ब्रोंकियल अस्थमा के लिए दिए गए हैं, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, briefly narrate the various category of antibiotic suggesting their mechanism of action with example, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वेरियस कैटेगरी बताना है एंटीडोट्स का और mechanism of action with example के साथ आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट क्लास ऑफ एंटीडोट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे जो भी कैटेगरी है उसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, write an exhaustive note on S T D S, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एस टी डी एस जो होते हैं उसका बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एस टी डी एस जो होते हैं वो यहाँ पे ट्रीटमेंट, डायग्नोसिस और प्रिवेंशन यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, जिसे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, illustrate with suitable example of various type of immunostimulants, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इम्यूनो स्टिमुलेटेंट्स का जो वेरियस टाइप है उसको आपको एक्सप्लेन करना है विथ सुटेबल एग्जांपल, यानी एग्जांपल के साथ आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टाइप के में आपको एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain the clinical symptom and management of barbiturate and arsenic poison, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिनिकल सिम्टम और मैनेजमेंट, ठीक है, यानी जो भी ड्रग्स दिए जाते हैं, ट्रीटमेंट क्या किया जाता है उसके बारे में आपको बार-, बार्बिचुरेट और आर्सेनिक पॉइजन यानी दोनों पॉइजन के बारे में बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बार्बिचुरेट पॉइजन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है, सब कुछ। उसके बाद से आपको आर्सेनिक पॉइजन का भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है, आर्सेनिक पॉइजन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको एग्जाम हॉल में सब कुछ लिखना है, ठीक है। उसके बाद मैनेजमेंट भी, भी इसमें लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे shorts notes on acute and chronic toxicity, ठीक है। तो एक्यूट और क्रोनिक टॉक्सिसिटी क्या होते हैं उसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद से प्रोटीन ड्रग्स क्या होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक्यूट एंड क्रोनिक टॉक्सिसिटी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद से यहाँ पे प्रोटीन ड्रग्स होते हैं उसके बारे में आपको बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain the mechanism of action, side effect, therapeutic use of alkylating agent, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अल्काइलेटिंग एजेंट का थेरेपेटिक साइड इफेक्ट और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आपको बताना है। यहाँ पे आपको अल्काइलेटिंग एजेंट का आपको सारे डिटेल में बताना है, ठीक है। जो भी क्वेश्चन में पूछा गया है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो सेक्शन सी है वो भी कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और यहाँ पे मैंने आ, सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करने की कोशिश किया हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।